15 अगस्त के खास मौके पे दोस्तों मैं बनाने जा रही हूँ बर्फ़ी। हाँ दोस्तों, वो भी बिना मावा, तिरंगा बर्फ़ी। दोस्तों ऐसे खास मौके पे मुंह मीठा तो करना बनता ही है। और सबसे अच्छी बात ये हमारे घर में रखी हुई थोड़े से सामान से ही हमारी ये बर्फ़ी तैयार हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं।
नमस्कार, masala by mala के किचन में दोस्तों आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों इस खास मौके पर आप इस बर्फ़ी को बनाइए और अपनों का और सबका मुंह मीठा कराइए। चलिए शुरू करते हैं। गैस ऑन करके रख ली है मैंने कढ़ाई और इसमें मैं लूँगी 2 कप नारियल का बुरादा। ये आराम से मार्केट में मिल जाता है, ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं इसको आप। अगर आपके पास कच्चा नारियल है तो उसे घिस कर उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको स्लो गैस पे भून लेंगे 2 मिनट तक, 1 से 2 मिनट। हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तब इसको निकाल लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना और तेज़ गैस पे भी नहीं भूनना, नहीं तो ये जल जाएगा। इसको निकाल लेंगे। देखिए कलर चेंज हो गया इसका, हल्का सा नीचे से लग गया। ये चलाते रहना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए हल्का सा गोल्डन हो गया है, पहले वाइट था अब गोल्डन हो गया है। इसको रख लेंगे एक तरफ। अब आगे का प्रोसेस, कढ़ाई रख ली दोबारा हमने। 2 कप दूध ले लेंगे, इसमें फुल क्रीम दूध यूज़ किया है मैंने, और इसमें इसको उबाल लेंगे। और ले लेंगे ड्राई फ्रूट, ये हैं बादाम, अखरोट और पिस्ता। बादाम अखरोट का हम ग्राइंड कर लेंगे, पिस्ते की ज़रूरत होगी तो इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। दोस्तों अब हमारा दूध उबलने वाला है, उबाल आ गया दूध में। और इसमें हम डाल लेंगे कुछ चीज़ें। ये डाला मैंने milk powder, 0.75 कप करीब में मैंने इसमें milk powder डाला है दोस्तों। आधा कप से 0.75 कप तक आप इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। तो 0.75 कप मैंने इसके अंदर मिल्क पाउडर डाला है, धीरे धीरे करके, जिससे लम्स ना पड़े, और उसको मिला लिया है। अब ये मैंने बादाम और काजू का ग्राइंड कर लिया। ये 1/4 कप 1/4 कप दोनों मिला के आधा कप है, वो भी मैंने मिला लिया, जिससे दूध हमारा हल्का और गाढ़ा हो गया है। ये देखिए धीरे धीरे पक रहा है दूध हमारा। गैस हमारा लो एंड लो मीडियम पर चल रहा है। ये मैंने डाल लिया Vanila accens. अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। ये एक छोटा चम्मच डाला है, इसकी जगह आप इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, और भी कोई फ्लेवर आपको अच्छा लगता है वो ऐड कर सकते हैं। ये डाल लिया चीनी, चीनी आधा कप है।
वो भी मिला लिया दोस्तों। अभी गैस बिल्कुल स्लो चल रही है। अब मिला लेंगे नारियल का बुरादा। दूध हमारा बिल्कुल गाढ़ा हो गया है, ये देखिए। इससे पहले कि ज़्यादा गाढ़ा हो जाए, ये फटाफट बन जाती है बर्फ़ी। नारियल के बुरादे को दूध के संग अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे एक हलवा जैसा तैयार हो जाएगा। ऐसे चलाते हुए गैस को लो एंड लो मीडियम पर चलने देंगे। ध्यान रखना है, हाई नहीं करना गैस, नहीं तो हमारा जो हलवे का ये है जल जाएगा, मिल्क और बुरादा। तो अभी गैस हमारी स्लो पे ही चल रही है और इस तरह से चलाते हुए हम इकट्ठा कर लेंगे, हलवा जैसा ये डो तैयार हो जाएगा मिल्क पाउडर का और बुरादा का। ये देखिए रेडी पर है, नीचे से कढ़ाई से छूटने लगा है। गैस कर दी मैंने ऑफ और इसमें से 3 जगह बैटर कर लेंगे, सॉरी ये जो हलवा जैसा तैयार हुआ है इसको 3 जगह 3 भागों में बांट लेंगे, क्योंकि इसमें मैं मिलाऊंगी फूड कलर। हम तिरंगा तैयार करने जा रहे हैं तो इसमें फूड कलर ऐड करूंगी। झंडे जैसे 3 रंग होते हैं, उसी तरह से मैंने फूड कलर ले लिया ग्रीन और ले लिया है मैंने ऑरेंज और वाइट तो ये है ही। तो 3 पार्ट में पहले मैंने इस हलवे को डिवाइड कर दिया। अब ग्रीन कलर का जो फूड कलर है वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इस तरह से हाथ में लेके ऐड कर दिया। ये पाउडर जैसा था, थोड़ा सा मैंने पानी डाल के किया है। ये मैंने ऑरेंज कलर ले लिया, इसको भी हल्का सा पानी डाल लिया, लिक्विड कर लिया है और इस हलवे में इस तरह से मिलाते हुए कलर सारा मिक्स कर दूंगी अच्छे से। ये देखिए एक ऑरेंज कलर हो गया, एक ग्रीन कलर हो गया और एक वाइट, हमारे झंडे के 3 कलर। चलिए इसका आगे का काम, इसमें शीशे का कंटेनर ले लिया मैंने, आपके पास जो भी कंटेनर हो उसमें वो ले सकते हैं। उसमें लगा दिया मैंने घी, अप्लाई कर दिया अच्छे से, जिससे कि बैटर अच्छे से सेट हो जाए और निकल भी जाए नीचे से। पहले ले लेंगे ग्रीन कलर, अकॉर्डिंग टू हमारे फ्लैग के हिसाब से पहले ग्रीन कलर ले लेंगे, उसके बाद ले लेंगे वाइट कलर। अच्छे से सेट कर लेंगे नीचे इस तरह से पुश करते हुए बराबर लेयर। अब वाइट, जो वाइट हमारा हलवा था वो ऊपर से इस तरह से अच्छे से प्रेस करके मैंने उसके ऊपर लेयर बना ली। और अब हमारा ऑरेंज कलर की बारी आ गई, इसको भी अच्छे से प्रेस करके लेयर बना ली मैंने। ये देखिए, जिससे कि हम जब बर्फ़ी के पीसेस काटें तो आराम से कट जाएं और प्रॉपर दिखें। बस इस तरह से पुश करते हुए सेट कर लिया। अब इसका ढक्कन लगा के मैं फ्रिज में रख लूँगी, जिससे कि ये थोड़ा सेट हो जाए। ज़्यादा देर नहीं रखेंगे। ये देखिए आधा से पौन घंटा ही काफ़ी रहता है। अब मैंने इसको निकाल लिया है। अब मैं इसको मनचाहे आकार में इसके पीसेस काट लूँगी, छोटे बड़े आपको जैसे भी अच्छे लगे बर्फ़ी के पीसेस। मैं चाकू से इसको 3 पार्ट में काट रही हूँ और इस तरह से बीच में काटते हुए बर्फ़ी के पीस मैंने काट लिए। ये देखिए कैसे अंदर से अच्छे से दिख रहे हैं। हमारा तिरंगा बर्फ़ी रेडी है। 15 अगस्त के ख़ास मौके पर आप खुद मीठा कीजिए, अपनों का मुंह मीठा कराइए और सबका मुंह मीठा कराइए। बनाइए, अच्छी लगे ये रेसिपी कमेंट करके बता सकते हैं। अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों।